हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली थोड़ी लंबाई में नजर आ रही है, एक रेक्टेंगल जैसी शेप इनकी हथेली की बनती हुई जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है काफी hard working and analytic type की पर्सनैलिटी को। और अगर फिंगर्स को देखा जाए तो फिंगर्स काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही हैं यहाँ पर, और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं बिल्कुल क्लियरली नजर आ रही हैं। आपको दिखाना चाहूंगा कुछ इस तरह की खड़ी रेखाएं आपको लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर दिख रही होंगी। ऐसी रेखाएं इंडिकेट करती हैं एक फ्रेंडली टाइप की नेचर को। और अगर इसके साथ साथ कुछ आड़ी रेखाएं भी मौजूद हों यहाँ, जो यहाँ पर थोड़ी नजर आ रही हैं, ऐसी रेखाएं होने से व्यक्ति का स्वभाव अग्रेसिव रहता है और ऐसा व्यक्ति अपने रिलेटिव से, अपने फ्रेंड से कई बार थोड़ा मनमुटाव भी कर बैठता है। लेकिन यहाँ पर ज्यादा चांसेस इनकी फ्रेंडली नेचर के हैं। और अगर हम लेंथ की बात करें तो यहाँ पर इनकी जो गुरु फिंगर है काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है, जो यहाँ पर इनकी लीडरशिप क्वालिटीज को इंडिकेट करती हैं। काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती हैं व्यक्ति के भीतर जिनकी गुरु फिंगर लंबाई में हो, और ऐसे व्यक्ति काफी नॉलेजेबल भी होते हैं। और अगर सूर्य फिंगर को देखा जाए तो थोड़ा शॉर्ट जरूर है सूर्य फिंगर, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट है। एक स्ट्रेट सूर्य फिंगर व्यक्ति को क्रिएटिविटी देती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी अच्छी क्रिएटिव नॉलेज इनकी रहेगी और अच्छा सोशल सर्कल भी व्यक्ति का रहता है। और शनि फिंगर शो करते हैं व्यक्ति के हार्डवर्क को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक स्ट्रेट शनि फिंगर जो एक हार्ड वर्किंग पर्सनैलिटी इन्हें बनाएगा और काफी मेहनत इनकी लाइफ में रहने वाली है, और अपने इसी हार्डवर्क की वजह से लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस भी यह कर पाएंगे। मरकरी यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ी सी शॉर्ट होती हुई फिंगर और हल्की लो सेट भी है यहाँ पर मरकरी फिंगर, जिस वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी दिक्कत इन्हें रह सकती है। ओवरऑल एवरेज लेवल के कम्युनिकेशन स्किल्स और थोड़ी इंट्रोवर्ट और शाई नेचर रहने के चांसेस यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, माउंट्स इनके बारे में क्या-क्या बताते हैं इनके, और उसके बाद लाइंस को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर मैं अगर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बन रही है, जिसमें आप देख सकते हैं थोड़ा सा डिप जा रही है ये लाइन, और मरकरी माउंट को स्पेस यहाँ पर थोड़ी सी कम मिलती हुई। और अगर मरकरी माउंट को ओवरऑल चेक किया जाए तो इस तरह का मरकरी माउंट व्यक्ति को थोड़ा सा शाई नेचर का तो बनाता ही है। आप देख सकते हैं कुछ अपवर्ड आने वाली रेखाएं यहाँ पर मरकरी माउंट की तरफ एक से ज्यादा नजर आ रही हैं, कुछ ऐसी रेखाएं जो यहाँ पर इनको बिजनेस देंगी। ऐसे व्यक्ति के बदल बिज़नेस करने की क्षमता काफ़ी अच्छी आ जाती है जब लंबी रेखाएँ मरकरी माउंट की तरफ़ पहुँच रही हों और इस तरह के चांसेस बढ़ जाते हैं। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रेखाएँ होना हाथ में व्यक्ति को ओवर सेंसिटिव भी बनाता है। ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी माउंट के ऊपर एक त्रिकोण का चिन्ह बनता हुआ जो इस माउंट को और भी एनहेंस करता है। इस तरह का चिन्ह, ट्रायंगल का चिन्ह कहीं पर भी बने व्यक्ति को लाभ देता है और ऐसे व्यक्ति अगर कोशिश करें तो किसी ना किसी तरह के फ्रीलांसिंग बिजनेस की तरफ तरफ से या किसी तरह से मेन बिजनेस की तरफ से भी काफी अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। आगे देखते हैं इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट के ऊपर यहाँ पर एक से ज्यादा रेखाएँ जो थोड़ा सा व्यक्ति को कंफ्यूज करती हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं एक सीधी रेखा यहाँ पर और मेन सूर्य लाइन जो है वो डीप कट है और काफी अच्छी लंबाई में है और उसके अलावा यहाँ पर इस तरह की रेखाएँ होना व्यक्ति को एक से ज्यादा तरह की क्रिएटिविटीज देती हैं। ऐसे व्यक्ति के अंदर योग्यताएँ काफी होती हैं, लेकिन उन योग्यताओं का भरपूर इस्तेमाल नहीं कर पाते क्योंकि यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट होती है एक से ज्यादा रेखाएँ होने से, और इसी वजह से ऐसा व्यक्ति लाइफ में फोकस नहीं कर पाता और किसी एक चीज के ऊपर फोकस करने के लिए एक सूर्य रेखा का होना जरूरी रहता है। और अगर स्ट्रेट सूर्य रेखा हो तो व्यक्ति को बहुत फेम मिलता है। तो यहाँ पर फेम इन्हें मिलेगा जरूर, लेकिन लेटर एज में चलकर थर्टीज की एज के बाद यह सूर्य रेखा एक्टिवेट होगी जो इनके लिए बेनिफिट रहेगी। लेकिन ओल्ड एज में चलकर जो सबसे डीप सूर्य रेखा इनके हाथ में नजर आ रही है, यह रेखा अपने रिजल्ट्स देगी और काफी अच्छा फेम इनको मिलेगा। आगे देख सकते हैं आप इनके जो माउंट है शनि माउंट। शनि माउंट यहाँ पर एवरेज है, एक फ्लैट शनि माउंट नजर आ रहा है, लेकिन शनि रेखा को अगर देखा जाए तो काफी अच्छी इनके हाथ में जो एक भाग्यशाली रेखा है, खास तौर पर फाइनेंसिस के मामले में। जिस व्यक्ति की इस तरह से लंबी शनि रेखा रहती है, ऐसा व्यक्ति फाइनेंसिस के मामले में काफी भाग्यशाली रहता है और लाइफ में काफी पैसा कमाता है और ऐसे व्यक्ति को अपनी भाग्य की वजह से भी पैसे मिलते हैं। ओवरऑल यहाँ पर थोड़ा सा शनि माउंट फ्लैट होने की वजह से थोड़ी सी हार्डवर्क भी लाइफ में रहेगी, लेकिन पैसे की कमी मुझे यहाँ पर होती हुई नजर नहीं आ रही, क्योंकि यहाँ पर मनी ट्रायंगल भी काफी अच्छा बन रहा है। देख सकते हैं आप, यह जो नीचे की तरफ आने वाली रेखा है, इस रेखा को माइंड लाइन कहते हैं। नीचे से ऊपर की तरफ जाने वाली रेखा भाग्य रेखा कहलाती है और यह जो रेखा है जो एक कंप्लीट ट्रायंगल क्रिएट कर रही है, इसको हम मरकरी लाइन कहते हैं। इस तरह की तीनों रेखाएँ होने से जब एक त्रिकोण का चिन्ह बनता है तो इसे मनी ट्रायंगल कहा जाता है और जिनके हाथ में ऐसा ट्रायंगल बनता है ऐसे व्यक्ति काफी पैसा अपनी लाइफ में इकट्ठा कर लेते हैं।
आगे देखते हैं इनका गुरु माउंट। गुरु माउंट को काफी अच्छी स्पेस मिल पा रही है, एक उभरा हुआ माउंट है और देखा जाए तो गुरु फिंगर हमने इनकी देखी काफी अच्छी लंबाई में, ऐसे व्यक्ति के पास नॉलेज काफी अच्छी रहती है और इस तरह का माउंट होने की वजह से थोड़ी सी ईगोइस्टिक टाइप की पर्सनैलिटी रहने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर चांसेस रहेंगे नॉलेजेबल पर्सनैलिटी बनने के, लीडरशिप क्वालिटीज अच्छी रहेंगी, लेकिन थोड़ी ईगो रहेगी जिस वजह से मैरिड लाइफ में और फैमिली लाइफ में थोड़ी दिक्कतें आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आगे देखते हैं कि मेजर लाइंस को, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं विष्णु सिंबल बनाती हुई इनकी लाइन ऑफ हार्ट, इस तरह का चिन्ह बनता हुआ, और जिनकी भी हाथ पर इस तरह का चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में काफी कामयाब होते हैं। प्रोग्रेस के लिए ये चिन्ह काफी ऑस्पिशियस माना जाता है और जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें मैं हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि कभी भी अनफेयर मींस यूज कर कर पैसा कमाने की कोशिश ना करें, किसी भी गलत तरीके से लाइफ में पैसा कमाने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो यह चिन्ह अपने शुभ फल छोड़कर अशुभ फल देने शुरू कर देता है और लाइफ में नुकसान होते हैं। तो यह जो इनकी लाइन है काफी अच्छी है, हार्ट की लाइन, और एक अच्छे कर्व के साथ है, जिस वजह से थोड़ी इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी भी इनकी रहने वाली है। और आप देख सकते हैं थोड़ी सी वीक हो रही है लाइन यहाँ पर आकर एक आइलैंड जैसा चिन्ह बनाती हुई ओल्ड एज में चलकर थोड़ी हेल्थ इश्यूज का भी इन्हें सामना करना पड़ेगा हार्ट से रिलेटेड। ओवरऑल एक इमोशनल और केयरिंग टाइप की नेचर इनकी रहने वाली है। आगे देखते हैं माइंड लाइन। माइंड लाइन यहाँ पर झुकी हुई है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से नीचे की तरफ झुकी हुई लाइन, जो एक सर्टन एज तक अगर देखा जाए तो फोर्टीज की एज तक इन्हें काफी प्रैक्टिकल रखेगी, क्योंकि आप देख सकते हैं इस एज के बाद यह रेखा नीचे की तरफ डिप लेकर जा रही है, जिसका प्रभाव ओवरऑल तो सारी उम्र रहता है, लेकिन ज्यादा प्रभाव हो जाएगा चालीस की एज के बाद, थोड़े इमोशंस बढ़ जाएंगे, जो यहाँ पर इनके लिए थोड़ा सा एक नेगेटिव प्रभाव रहेगा, इमेजिनेटिव टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी, तनाव जैसी स्थितियों का भी लाइफ में बीच-बीच में इन्हें सामना करना पड़ सकता है। और उसके साथ-साथ आप देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन और इनकी माइंड लाइन के बीच में काफी बड़ा गैप आपको नजर आ रहा होगा। इस तरह का गैप व्यक्ति को जिद्दी स्वभाव देता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, थोड़े जिद्दी नेचर के होते हैं और यही जो जिद्दी नेचर है कई बार व्यक्ति को रिबिलियन भी बना देती है और ऐसे व्यक्ति किसी के कहने पर काम नहीं करते, अपनी मर्जी से जो दिल करे वही करते हैं। कुछ इस तरह की नेचर भी व्यक्ति की हो सकती है। उसके अलावा आप देख सकते हैं इनकी जो माइंड लाइन है थोड़ी सी झुकी हुई, और चंद्र एरिया अगर आप देखोगे वहां पर भी बहुत सारी रेखाएं जो ट्रैवलिंग के लिए तो अच्छी रहती हैं, लेकिन इस तरह की ज्यादा रेखाएं इस माउंट के ऊपर होना इस माउंट को कमजोर करती हैं। चंद्र का एरिया थोड़ा सा वीक होता है, जिसकी वजह से एंग्जाइटी, मूड स्विंग, तनाव ऐसी दिक्कतों का व्यक्ति को लाइफ में सामना करना पड़ सकता है। ओवरऑल यहाँ पर इनकी जो लाइन ऑफ लाइफ है उसमें भी मुझे थोड़े हेल्थ इश्यूज नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं काफी सारी राहु रेखाएं और मंगल एरिया से आने वाली रेखाएं इनकी लाइफ लाइन को यहाँ पर स्ट्रेस देती हुई नजर आ रही हैं। इस तरह की रेखाएं जितनी ज्यादा लाइफ लाइन को काटती हैं, लाइफ लाइन को टच करती हैं, यह एक तरह से स्ट्रेस रहता है लाइफ में। और उस इसमें से कुछ स्ट्रेस हेल्थ रिलेटेड इश्यूज की वजह से या कुछ स्ट्रेस तनाव जैसी स्थितियां पैदा करते हुए लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जो थोड़ा बहुत तनाव व्यक्ति को होता है, तो ऐसी परिस्थितियां बनती हैं। मिडिल एज तक अगर आप देखोगे इनकी पूरी जो लाइफ की लाइन है उसमें हाफ लाइन के ऊपर इस तरह के चिन्ह हमें नजर आ रहे हैं और उसके आगे इस एरिया को अगर छोड़ दिया जाए तो आगे की लाइन काफी क्लियर है, जो इंडिकेट करती है कि मिडिल एज के बाद काफी अच्छी प्रोग्रेस लाइफ में और काफी अच्छी लाइफ को यह एंजॉय कर पाएंगे मिडिल एज के बाद। और ओवरऑल अगर एज देखी जाए तो 80 प्लस की एज रहने के चांसेस रहेंगे। और यहाँ पर एक रेखा बाहर की तरफ चलती हुई, इस तरह की रेखा विदेश यात्रा करने के चांस बनाती है। और यहाँ से आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ उठने वाली रेखाएं, इस तरह की लाइंस और इवन इनकी जो फेट लाइन है वो भी चंद्र एरिया की तरफ से निकलती ऊपर की तरफ चलती हुई, ये सभी चिन्ह व्यक्ति को फॉरेन ट्रैवल्स करवाते हैं या लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल तो व्यक्ति की लाइफ में जरूर रहता है। ऐसे व्यक्ति जिनके चंद्र एरिया के ऊपर इतनी सारी रेखाएं देखने को मिले तो इस चीज की संभावना रहेगी या काफी यात्राएं भी करेंगे लाइफ में और घर से दूर भी काफी समय के लिए स्टे कर सकते हैं। इस तरह के चांसेस इनका यह मून माउंट और या रेखाएं जो हमें नजर आ रही हैं इंडिकेशन देती हैं। उसके बाद शुक्र एरिया मुझे यहाँ पर थोड़ा सा कमजोर नजर आ रहा है। शुक्र एरिया जो हमें मैरिज का सुख देता है और फैमिली लाइफ का सुख देता है, उसमें थोड़ी दिक्कतें वरीज यहाँ नजर आ रही हैं। कुछ मैरिज को सस्टेन करने में इन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है लाइफ में, क्योंकि आप देख सकते हैं जब बहुत ज्यादा रेखाएं इस माउंट के ऊपर हों और यह माउंट बहुत ज्यादा उभरा हुआ भी ना हो तो यह शादी के जीवन में नीरसता लाता है। तो यहाँ पर शुक्र माउंट को मैं बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट नहीं कहूंगा, एक कमजोर शुक्र माउंट जिसकी वजह से मैरिड लाइफ थोड़ी डिस्टर्ब रहने के चांसेस रहेंगे, वरीज रहेंगी फैमिली की तरफ से, कुछ इस तरह की दिक्कतों का लाइफ में सामना करे करना पड़ेगा। लेकिन गुरु माउंट का अच्छा होना कहीं ना कहीं इस चीज को बचाता है, सेव करता है, क्योंकि यहाँ पर जो गुरु माउंट है वो व्यक्ति को नॉलेजेबल बनाते हैं, बुद्धिमान बनाते हैं, तो ऐसा व्यक्ति एक बैलेंस क्रिएट कर पाता है। तो यहाँ पर कुछ दिक्कतें तो रहेंगी लेकिन यह बैलेंस क्रिएट कर, करने में भी कैपेबल रहेंगे। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।